डियर स्टूडेंट्स, आज हमें शुरू करना है Aptitude. Aptitude के अंदर जो सबसे ज्यादा जरूरी है वो अर्थमेटिक। अर्थमेटिक के अंदर प्रतिशत, S I C I, S I C I, mixture alligation, ratio and proportion, ऐसे बहुत सारे चैप्टर जरूरी होते हैं। ये सारे चैप्टर हमें अलग-अलग एग्जाम में क्रैक करने के लिए हमारी हेल्प करते हैं, जैसे C SET, CGL, CPO, CHSL, navy, air force और भी सेकेंडरी लेवल के एग्जाम या स्टेट लेवल के एग्जाम जिनके अंदर मैथ एक क्रूशियल रोल प्ले करता है, उसके अंदर ये बहुत जरूरी है। तो इसी के लिए आज हम पहला कंसेप्ट शुरू करते हैं जिसका नाम है प्रतिशत। प्रतिशत को हम बोलते हैं परसेंटेज। क्या बोलते हैं? परसेंटेज। परसेंटेज को हम हिंदी में बोलते हैं प्रतिशत। वैसे भी इस नाम से इसको पढ़ने मात्र से ही क्लियर हो रहा है कि पर का मतलब क्या होता है? प्रति। सेंट का मतलब क्या होता है? सौ। यानी कि जहां पे भी सौ पे बात होगी वहां बात किस पे होगी? प्रतिशत पे होगी। जैसे एक बात बोली जाए, यदि कोई बच्चा है जिसके नंबर सत्तर आए सौ में से, तो हम उसे सीधा सीधा क्या बोलते हैं कि तेरे कितने नंबर आए? सत्तर परसेंट नंबर आए। कितने नंबर आए? सत्तर परसेंट नंबर आए। जैसे, जैसे एक और एग्जांपल समझें कि अगर किसी बच्चे के नब्बे नंबर आए सौ में से, तो हम उस, उस, हम उसको क्या बोलते हैं कि तेरे कितने नंबर आए? नाइन्टी परसेंट। क्लियर है जी? अब सोचने वाली बात यह है कि ये बात सौ पे ही क्यों होती है, ये बात दो सौ पे क्यों नहीं होती, ये बात तीन सौ पे क्यों नहीं होती, ये बात चार सौ पे क्यों नहीं होती? आखिर सौ में ही ऐसी क्या खास बात है जो सौ ही, सौ पे ही बात होती है? और ये सारी रामायण इसी पे लिखी हुई है। इसके लिए सबसे पहले हमें जरूरी ये समझना होगा कि ये आखिर ये न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर की कैसे बन के एक प्रतिशत के संक्षेप में लिखे जाते हैं। इसको समझने के लिए मैं आपके सामने एक एग्जाम्पल रखता हूं। जैसे एक सब्जी बेचने वाले के पास मान लो पचास संतरे हैं। कितने संतरे हैं? पचास संतरे हैं, पचास ऑरेंजेस। यदि उसके पास पच्चीस ऑरेंजेस खराब हो गए तो उसके पास बचे कितने? आपका सिंपल सा आंसर होगा कि बचे कितने? पच्चीस बचे सर, पच्चीस लिख दिए जी।
अब जरा ध्यान से सुने, अगर मैं तुमसे इसी भाषा में एक और बात पूछ लूं कि भाई तुम्हें कैसे पता लगा कि इसके पास केवल 25 ही बचे हैं, तो तुम क्या बोलोगे कि सर मैंने क्या किया, 50 में से घटा दिया। क्लियर है जी। अब मैं तुमसे एक और कुतर्क कर लूं कि भाई मुझे यह बता तूने 50 में से ही क्यों घटाया, तेरे को 50 में ऐसी क्या बात, क्या खास बात लगी, 50 तेरा क्या लगता है? तो तुम क्या बोलोगे कि 50 हमारा क्या है सर, टोटल है। क्या है हमारा, टोटल है। और क्या बोलोगे, 50 हमारा क्या है सर, शुरुआत की वैल्यू है सर हमारी, इसलिए मैंने इसमें से घटा दिया। क्लियर है जी। अब मैं इसको एक फर्दर स्टेप और आगे चलता हूं। अब यहां पे बेस कितना था, 50, तो तुम क्या बोल रहे थे, 25 बच गए। अब जरा ध्यान से सुने, मैं इस बेस को यानी कि जहां तुम शुरुआत की बात कर रहे हो इसको मैंने किसने पे कर दिया, इस, इस बेस को मैंने गुणा में 2 कर दिया, यानी कितना हो गया ये 100 हो गया। कितना हो गया बच्चे, 100। अगर ये 100 हो गया तो लेफ्ट हैंड साइड में गुणा में 2 किया है तो तुम्हें राइट हैंड साइड में क्या करना पड़ेगा, गुणा में 2 करना पड़ेगा। अब इसके गुणा में 2 करने पे तुम पाओगे कि यहां पे उत्तर कितना आ जाएगा, 50। 50 नहीं, 50%। क्यों? क्योंकि अब बात किस पे हो रही है, 100 पे हो रही है। मैंने बताया था यदि बात 100 पे होती है तो बात किस पे होती है, प्रतिशत पे होती है। किस पे होती है, प्रतिशत पे होती है। तो हमने ये बात सिद्ध कर ली कि जब भी जब भी किसी संख्या की कोई भी बात 100 पे हो रही होती है तो बात किस पे हो रही होती है, परसेंटेज में हो रही होती है। किस में हो रही होती है, परसेंटेज में हो रही होती है। अब इस बात को जरा और फर्दर एक्सप्लेनेशन करते हैं। जैसे मैं लिखता हूं 1/5, मैंने क्या लिखा, 1/5। 1/5 का अर्थ क्या होता है, 20%। कितना होता है, 20%। अब जरा ध्यान से सुने, ये जो फॉर्म है ये कौन सी फॉर्म है, अंश बटे हर की। यस और नो, ये कौन सी फॉर्म है, अंश बटे हर की, यानी कि न्यूमरेटर बटे डिनोमिनेटर वाली फॉर्म है। और न्यूमरेटर बटे डिनोमिनेटर वाली फॉर्म किसकी होती है, अनुपात की। अनुपात की यानी कि रेशियो की। अब जरा इस बात को और समझें कि 1/5 जो है वो 20% के बराबर है। क्लियर है जी। अब इस बात को समझ लें कि जो तुमने पिछले वाले एग्जाम्पल में सीखा था कि जो वैल्यू टोटल होती है या शुरुआत की जो वैल्यू होती है वही तुम्हारी वैल्यू क्या होती है, बेस होती है। वही तुम्हारी क्या होती है, बेस होती है। यदि कोई भी रेशियो लिखा हुआ है, यदि कोई भी रेशियो जो भी आज तक आपने पढ़ा है अपनी लाइफ में, वे सब के सब रेशियो में जो भी डिनोमिनेटर में होता है, जो भी डिनोमिनेटर में होता है वो आपका क्या होता है, हमेशा ही बेस होता है। क्या होता है वो आपका बेस। क्लियर है। अब ये जो बेस है, अब इसका काम क्या है, इनडायरेक्टली हमें ये बोलना चाहता है, मैं इसको एक स्टेप पीछे लेके जाता हूं। जब मैंने लिखा कि 20 परसेंटेज, 20 प्रतिशत, 20 प्रतिशत जो है वो बराबर होता है 20 बटे सौ के। क्लियर है जी? ये जो 100 है वो मैंने बताया कि हमेशा ही क्या होता है आपका बेस होता है। क्या होता है आपका? हमेशा ही बेस होता है। यानी कि ये एक्सप्रेशन 20% इज इक्वल टू बीस बटे सौ जो है लिखा गया है, इसका जो अर्थ है वो क्या है कि 100 का 20% कितना होता है? 20 होता है। 100 का 20% कितना होता है? 20 होता है। अब मैंने इसको काट दिया, क्लियर है जी? दो पंजे दस, यहां पे कितना बचा? 5। यानी कि मैं इस बात को लिख सकता हूं कि 20% जो है बराबर है किसके? एक बटे पांच के। किसके? एक बटे पांच के। अब जो जो बात इस एक्सप्रेशन में हमने सिद्ध की है वे बात यहां पे भी सिद्ध होनी चाहिए। मींस या, यानी कि अंश बटे हर में हर हमारा क्या होगा? बेस। यानी कि जो न्यूमरेटर है, सॉरी डिनोमिनेटर है, वो हमारा क्या होगा? बेस होगा। और ये एक्सप्रेशन हमें क्या बोलेगा कि 5 का 20% कितना होता है? 1 होता है। 5 का 20% कितना होता है? 1 होता है। अब इस बात को हम प्रूव भी कर लेते हैं। जब हमें छोटी क्लासेस में सिखाया गया सातवीं आठवीं में कि भैया किसी, किसी संख्या का 20% निकालो, तो हम कैसे निकालते थे? पहले हम वो संख्या लिखते थे। मैंने वो संख्या लिख ली 5। इस 5 संख्या का 20% कैसे निकालूंगा? गुणा में 20 बटे में 100, 20 पंजे 100, 5 से 5 कैंसिल आउट, उत्तर कितना बचा? 1। और ये जो 1 है वही कहां लिखा हुआ है? न्यूमरेटर में। वही कहां लिखा हुआ है? न्यूमरेटर में। यानी कि जो बात यहां सिखाई, जो बात यहां सिखाई और जो यहां बात सिद्ध की, ये तीनों चीजें क्या है? बराबर है। और इन तीनों बातों से हम एक बात समझ लेते हैं कि जो भी डिनोमिनेटर में लिखा हुआ है, जो भी डिनोमिनेटर में लिखा हुआ है वो हमेरा, हमारा हमेशा ही क्या होता है? बेस होता है। वो हमारा हमेशा ही क्या होता है? बेस होता है। और जो न्यूमरेटर में लिखा हुआ होता है, जो भी न्यूमरेटर में लिखा हुआ होता है वो हमारा हमेशा ही क्या होता है? प्रतिशत का वो पार्ट होता है जो हमें निकालना होता है। प्रतिशत का वो पार्ट जो हमें क्या होता है? निकालना होता है। क्लियर है? तो हमने ये बात समझ ली कि एक बटे पांच या एक बटे तीन, एक बटे चार, एक बटे सात, एक बटे आठ, एक बटे नौ, यानी कि कोई भी संख्या जो रेशियो में लिखी हुई है, कोई भी संख्या जो रेशियो में लिखी हुई है उसमें जो डिनोमिनेटर होगा वो हमारा हमेशा ही क्या होगा? बेस होगा। वो हमेशा ही हमारा क्या होगा? बेस होगा। और हम उसे बोल सकते हैं कि वो हमारी शुरुआत की वैल्यू होगी। वो हमारी क्या होगी? शुरुआत की वैल्यू होगी। अब इसको एक आध एग्जाम्पल और लेकर मैं आपको समझा दिए, समझा देता हूं। जैसे मैं लिखूं कि एक बटे दो, एक बटे दो का मतलब कितना होता है? पचास प्रतिशत। अब पचास प्रतिशत में ये क्या है? अंश। ये क्या है? हर। जो हर है वो हमारा क्या होता है? बेस होता है। वो हमारा क्या होता है बच्चे? बेस होता है। अगर अंश जो हर है वो हमारा बेस होता है तो ये क्या भाषा बोलता है कि दो का पचास प्रतिशत कितना होता है? एक। दो का पचास प्रतिशत कितना होता है? एक। ऐसे ही मैं अगर लिखूं एक बटे तीन, एक बटे तीन का अर्थ क्या होता है? तैतीस सही एक बटा तीन प्रतिशत। क्लियर है? ये तीन हमारा क्या होगा? बेस होगा। तीन का तैतीस सही एक बटा तीन प्रतिशत कितना होता है? एक होता है। ऐसे ही लिखा जाए एक बटा चार, एक बटा चार का अर्थ कितना होता है? पच्चीस प्रतिशत। इसी का इसका भी अर्थ क्या होगा? चार का पच्चीस प्रतिशत कितना? एक। अगर किसी को शक हो तो निकाल के देख लेना। यही यही जो बातें ऊपर पीछे बताई है वही बातें बार बार आप प्रूव कर रहे होगे। एक बटे चार, ऐसे ही लिखूं एक बटे पांच, एक बटे पांच का अर्थ कितना होता है? बीस प्रतिशत। आगे एक बटे छह, एक बटे छह का अर्थ कितना होता है? सोलह सही दो बटा तीन प्रतिशत। क्लियर है जी? सेम परिभाषा है, सेम है सब कुछ। पी पांच का बीस परसेंट कितना? एक। छह का सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत कितना? एक। ऐसे ही एक बटा सात लिखा जाए, उसका अर्थ भी क्या होगा? चौदह सही दो बटे सात प्रतिशत। और इसे हम कैसे बोलेंगे? सात का चौदह सही दो बटे सात प्रतिशत कितना? एक। ऐसे ही एक बटा आठ, इसको हम क्या लिखेंगे? साढ़े बारह प्रतिशत। क्लियर है? ये क्या बोला जाएगा कि आठ का साढ़े बारह प्रतिशत कितना होता है? एक होता है। आठ का साढ़े बारह प्रतिशत कितना होता है? एक होता है। ऐसे ही एक बटे नौ, एक बटे नौ को हम क्या लिखेंगे? ग्यारह सही एक बटा नौ प्रतिशत। क्लियर है? अब आगे एक बटा दस, जो कि सबको पता है कि एक बटा दस किसके बराबर होता है? दस परसेंट के। अब आगे सुने, एक बटा ग्यारह, एक बटा ग्यारह क्या होता है? नौ सही एक बटे ग्यारह प्रतिशत, नौ सही एक बटे ग्यारह प्रतिशत। नौ का ग्यारह सही एक बटा नौ प्रतिशत कितना? एक। और ग्यारह का नौ सही एक बटे ग्यारह प्रतिशत कितना? एक। आप इन दोनों फ्रैक्शन को <clears throat> एक बटे नौ को एक बटे ग्यारह को आमूनन अपने एग्जाम में देखते होंगे, तो इसको याद रखें। अब आगे देखें एक बटे बारह, एक बटे बारह जो है वो बराबर होता है आठ सही एक बटा तीन प्रतिशत के। इसके बाद एक बटे तेरह, ये किसके बराबर होता है? सात सही नौ बटे तेरह प्रतिशत के। परिभाषाएं सेम चलेंगी, मैं लिख रहा हूं, आप अपने दिमाग के अंदर चलाते रहें कि बारह का आठ से एक बटा तीन प्रतिशत एक, तेरह का सात सही नौ बटे तेरह प्रतिशत एक। ऐसे ही एक बटे चौदह, एक बटे चौदह को क्या लिखेंगे? सात सही एक बटा सात प्रतिशत। इसके बाद एक बटे पंद्रह को क्या लिखेंगे? छह सही दो बटा तीन प्रतिशत।
ऐसे ही एक बटे सोलह को क्या लिखेंगे? <clears throat> छह सही एक बटा चार प्रतिशत। इसके आगे एक बटे सत्रह, एक बटे सत्रह को हम क्या लिखेंगे? पांच सही पंद्रह बटे सत्रह प्रतिशत। क्लियर है जी। एक बटे अठारह को क्या लिखेंगे? पांच सही पांच बटा नौ प्रतिशत। आगे एक बटा उन्नीस को क्या लिखेंगे? पांच सही पांच बटा उन्नीस प्रतिशत। और एक बटा बीस को हम क्या लिखेंगे? पांच प्रतिशत। क्लियर है। ये जितने भी मैंने लिखवाए हैं एक बटे दो से लेके एक बटे बीस तक, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, सबसे ज्यादा बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, बार बार एग्जाम में। कोई भी नेवी का एग्जाम उठा लो, कोई भी स्टेट लेवल का एग्जाम उठा लो, सीजीएल का पेपर पूरा पूरा भरा हुआ होता है इन, इन, इन्हीं प्रतिशत, इन्हीं प्रतिशत के अलावा एक भी प्रतिशत इनसे बाहर नहीं आता। अगर आता है तो लैंग्वेज कुछ अलग होती है, हम समझ नहीं पाते हैं। तो उसको हम जब फर्दर सीखेंगे तो हम आगे जान लेंगे कि कैसे ग्यारह सी एक बटा नौ को ग्यारह पॉइंट ग्यारह ग्यारह लिखा जाता है। क्लियर है जी। अब <clears throat> जैसे इसी के अंदर मैं अगर तुम्हें बताऊं सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो हैं एग्जाम के अंदर बहुत ज्यादा पूछने वाले हैं वो इनमें से कौन कौन है। एक तो ये है जी एक बटे छह, क्लियर है, और ये दोनों, इसके बाद एक बटे सात, इसके बाद एक बटे चौदह, इसके बाद एक बटे सत्रह। ये एग्जामिनर के फेवरेट क्वेश्चन है, ये एग्जामिनर के फेवरेट है बिल्कुल एकदम। ये मान के रख लो कि ये अगर ये तुम्हें याद है तो तुम कॉन्फिडेंट होके एग्जाम में जा सकते हो।